Trigonometry for 10th class chapter 8.4 question number 5. Prove the following identities. Part 4. 1 plus secant A upon secant A equals to sin square A upon 1 minus cos A. ये हमें प्रूफ करना है, राइट? तो वेरी सिंपल, आसान क्वेश्चन। आपने सबसे पहले एल एच एस जो है हमें लिखा 1 plus secant A divide by 1 secant A. Now here we know कि सेकेंड ए जो होता है वो 1 बाई COS ए है, यानी कि secant A is a reciprocal of cos A, right. तो हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें COS में कन्वर्ट करना है, COS हमें लेकर आना है, तो सेकेंड को हम COS में पहले कन्वर्ट कर लेंगे, राइट। अब यहाँ पर सेकेंड ए की वैल्यू को पुट कर देते हैं 1 बाई COS ए, नीचे भी हम 1 बाई COS ए लिख देते हैं। Now here it is, first जो फ्रैक्शन है उसे हम पहले एलसीएम ले लेते हैं। तो here it is 1 plus 1 by cos A का एलसीएम जो है COS ए ही आएगा, तो cos A plus 1 upon cos A and main division sign divide by 1 upon cos A. Here यहाँ पर आप देखें, जब फ्रैक्शन को फ्रैक्शन के साथ डिवीजन करना होता है तो हमारे पास एक नियम होते हैं। वो नियम ये है कि आप सबसे पहले cos A plus first fraction जो अपर वाला है उसे लिखेंगे और डिवीजन के साइन को हम चेंज करेंगे मल्टीप्लिकेशन के साइन में, करेक्ट। और जो डिवीजर है यानी कि 1 बाई COS ए है उसे हम रेसिप्रोकल कर देंगे, यानी कि उसे चेंज करके हम COS ए बाई 1 में कन्वर्ट कर देंगे। तो ये रूल होते हैं जब फ्रैक्शन को फ्रैक्शन के साथ डिवाइड किया जाता है। तो अब यहाँ पर आप देखें कि COS ए और COS ए जो है वो कैंसिल हो सकते हैं आपस में। सो हमारे पास क्या बच गया, cos A plus 1 by 1। 1 हम नहीं भी लिखें तब भी चलेगा, लेकिन यहाँ पर अभी हमें 1 लिखना है। रीजन इज दैट क्योंकि ऐसा लिखने से हम आगे फर्दर सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्या है कि हमें आप देख रहे हैं नीचे में 1 माइनस COS ए लेकर आना है। इट मीन्स इस पोर्शन अब जो हमारे पास रिमेनिंग पार्ट बचा हुआ है इसे हम रैशनलाइज करते हैं। वो क्या सिस्टम होता है कि 1 प्लस COS ए है तो इसका अपोजिट जो साइन है उसके साथ अपर दोनों साइड में मल्टीप्लाई करते हैं। So 1 minus cos A by 1 minus cos A हम डिवाइड करते हैं। इससे सम में कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो सम वही रहेगा। और ऐसा करने से क्या होता है क्योंकि ये फार्मूले में कन्वर्ट हो जाएगा, 1 plus cos A 1 minus cos A जो है ए प्लस बी और ए माइनस बी के फार्मूले में, यानी A square minus B square फार्मूले में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसे हम कन्वर्ट करते हैं तो हमारे पास 1 स्क्वायर माइनस COS स्क्वायर होता है बाई 1 माइनस COS ए। ये ऐसा करने का फायदा ये हुआ क्योंकि 1 स्क्वायर माइनस COS ए को हम जब रीराइट करते हैं 1 माइनस COS स्क्वायर में तो ये देखते हैं कि ये एक फार्मूले में कन्वर्ट हो रहा है और वो फार्मूला क्या है, साइन स्क्वायर ए, क्योंकि हम जानते हैं क्योंकि sine square A plus cos square equal to 1 होता है, therefore sine square equal to 1 minus cos square हो जाएगा। तो 1 माइनस COS स्क्वायर की जगह पर हम साइन स्क्वायर पुट कर देते हैं तो हम देखते ये हैं कि हमारा आर एच एस जो है वो आ जाता है। So sine square A Upon one minus cos A आने के बाद एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल हो गया। So this is proved. Part four, four जो है वो कंप्लीट होता है, राइट। तो इसे आप आसान सम है, नोट कर लें पॉज करके और नेक्स्ट सम को दोबारा देखते हैं, right. Thank you, thank you.